हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी टाइम में। तो बच्चों, जो आपका साइंस का class 10th का हमने एमपी बोर्ड का सिलेबस शुरू किया हुआ, उसमें जो टॉपिक चैप्टर हम शुरू करने जा रहे हैं वो है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स। तो बच्चों, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल आपको देसी भाषा में हिंदी में सारी चीज़ें समझाऊंगा, तो आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको किसी भी तरीके का कोई भी डाउट नहीं रहेगा। हम एक एक टॉपिक में एक एक चीज़ ही डिस्कस करेंगे, ठीक है बच्चों। जल्दी ही वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो शुरू करते हैं बच्चों। कार्बन और उसके जो कंपाउंड्स हैं उनमें जो सबसे पहला टॉपिक आता है वो है ऑकरेंस ऑफ कार्बन, कि कार्बन कहाँ कहाँ से मिलता है हमें, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहला पॉइंट जो लिखा हुआ है यहाँ पे, वो लिखा है कि कार्बन हमें एटमॉस्फेयर से मिलता है। एटमॉस्फेयर होता है ना हमारा आगे पीछे, inside the earth crust, earth के अंदर से मिलता है, धरती के अंदर से मिलता है। और जितने भी यहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जितने भी जीव जंतु हैं, उन सब में कार्बन हमें मिलता है। दूसरा पॉइंट है बच्चों, कार्बन किस किस में होता है? वुड, लकड़ी में होता है, कोयले में होता है, चारकोल में होता है, पेट्रोलियम में होता है, नेचुरल गैसेस जो होती हैं, बायोगैस जो होती हैं, मार्श गैसेस जो होती हैं, इन सब में कार्बन पाया जाता है। तीसरा बच्चों, कार्बन कहाँ पे मिलता है हमें? कार्बन तीसरा पॉइंट में हमें बताता है कि कार्बन हमें मिलता है उसके कंपाउंड्स में से, जैसे कि कार्बन के कार्बोनेट्स होते हैं, हाइड्रोजन कार्बोनेट्स होते हैं, उन सब में भी कार्बन पाया जाता है। फोर्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, कार्बन फ्री स्टेट में पाया जाता है। मतलब फ्री स्टेट क्या होती है बच्चों? पूरा का पूरा जिसमें कार्बन हो, फ्री स्टेट। जैसे कि एग्जांपल है डायमंड, डायमंड भी कार्बन से ही बन के मिलता, मिलके बनता है, ग्रेफाइट और फलरनेस, ये सब चीज़ें हैं जहाँ जहाँ से हमें कार्बन मिलता है। तो बच्चों, हम एक हमने चैप्टर शुरू किया आपका carbon and its compounds, carbon और उसके कंपाउंड्स, उसमें हम एक एक टॉपिक पढ़ेंगे। मैं नहीं चाहता कि आप मैं एक ही वीडियो में सारा बर्डन डाल दूं, आप एक वीडियो देखो, उसको समझो। कोई भी चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आती, आप नीचे कमेंट में लिखो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा, ठीक है बच्चों। तो आज हमने पढ़ा ऑकरेंस ऑफ कार्बन, ठीक है बच्चों। बहुत जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में मैं इससे आगे का टॉपिक आपके सामने लेके आऊँगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।